हेलो फ्रेंड्स, Rasoi Restaurant में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज आप लोग के साथ मैं शेयर कर रही हूँ बैंगन आलू का सब्जी। तो कहीं मत जाइएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा और इस वीडियो को देखकर आप लोग ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा। तो देखिए, बैंगन आलू की सब्जी बनाने के लिए मैं बैंगन को पहले कट कर रही हूँ, अच्छे से इसे कट करके फिर रख ली हूँ मैंने। और देखिए, मैंने आलू भी कट कर लिया है, मीडियम साइज़ का छोटा-छोटा आलू मैंने कट किया है इसमें बैंगन आलू का सब्जी बनाने के लिए। अब मैं पहले बैंगन, पहले आलू को अच्छे से धो लेती हूँ। अच्छे से बैंगन आलू को पहले धो लेंगे, उसके बाद ही इसे हम इसका सब्जी बनाएंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, हम धो रहे हैं और इसे अच्छे से तीन चार पानी से हमें धोना है। तो फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। और मैंने कढ़ाई चढ़ा दिया है, देखिए। उसके बाद देखिए, मैंने उसमें तेल भी रख दिया है। उसके लिए मैं इस सब्जी को बनाने के लिए मैं मसाले तैयार कर लेती हूँ। तो मसाले में मैंने दिया है लहसुन अदरक का पेस्ट दिया है, हल्दी दिया है, धनिया पाउडर दिया है, लाल मिर्च का पाउडर दिया है और थोड़ा सा गरम मसाला दिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने कढ़ाई में बैंगन आलू धो के अच्छे से रख दिया था और इसे सॉफ्ट होने के लिए मैंने दो तीन मिनट तक सॉफ्ट हो गया है। देखिए वीडियो में आप लोग को दिख ही रहा होगा कितने अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। अब इसे अच्छे से ढक करके हम कुक करेंगे दो तीन मिनट तक और। तो फ्रेंड्स, इसे सॉफ्ट होने देंगे, थोड़ा सा गलने देंगे बैंगन को। उसके बाद देखिए, मैंने मसाले तैयार किए थे, उसमें पानी रख दिए हैं, उसे अच्छे से मिक्स करेंगे। पानी रखेंगे तभी मसाले अच्छे से भूनेंगे, तो इस बात को आप लोग नहीं भूले फ्रेंड्स। और देखिए, मैंने फिर इसे जो ढके थे उसे बाहर निकाल दिया। उससे मैंने अच्छे से बैंगन को मिक्स करेंगे और आलू को अच्छे से हम मिक्स करते हुए चलाते हुए इसे दो तीन मिनट तक और तक दो तीन मिनट तक अच्छे से भूनेंगे और कच्चा नहीं रहने देंगे। सॉफ्ट अच्छे से करेंगे बैंगन आलू को और बैंगन को भी अच्छे से सॉफ्ट होने देना, तभी हमारा सब्जी अच्छा लगेगा, टेस्टी लगेगा और खिल के ऊपर आएगा। देखिए कितने अच्छे से दिख रहे हैं फ्रेंड्स, अच्छे से फ्राई मेरा हो गया है बैंगन आलू। और मैंने जो मसाले मिक्स किए थे अब इसमें हम रखेंगे। तो चलाते हुए इसे दो तीन मिनट मैंने भून लिया है और मसाले में मैंने एक टमाटर मीडियम साइज साइज़ का रख दिया है और टमाटर के साथ मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे भी पाँच मिनट तक अच्छे से भुनेंगे और मसालों को कच्चा नहीं रहने देंगे। तो फ्रेंड्स, आप लोग भी पानी ज़रूर रखें मसाले में। और देखिए चलाते हुए अच्छे से भूनना है और इसे ढक के तीन मिनट तक इसे मीडियम लो फ्लेम में आ, मसालों का थोड़ा भूनने देंगे। तो मसाले अच्छे से मेरे भून गए, देखिए कितने सुंदर दिख रहे हैं। फिर से इसे ढक देते हैं, दो तीन दो मिनट तक इसे और अच्छे से पकाएंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने गैस का फ्लेम कर दिया है लो, ताकि लो फ्लेम में थोड़े मसाले और सॉफ्ट हो। और फ्लेम जितने भी मेरे से vegetable है वो अच्छे से तेल छोड़ दिए हैं। देखिए कितने अच्छे से दिख रहे हैं और वीडियो आप लोग को दिख ही रहा हो कितना अच्छा दिख रहा है, कितना टेस्टी लाजवाब दिख रहा है, मुंह में पानी आ जाएगा। देखिए वाह, सो डिलीशियस। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो आप लोग इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो इसे कमेंट करना, सब्सक्राइब करना, लाइक करना ना भूलें फ्रेंड्स। इसे चलाते हुए दो मिनट तक और।